Hello friends, welcome to my channel. आज हम Pant की कटिंग और स्टिचिंग करेंगे। तो इसके लिए हमने सवा दो मीटर फैब्रिक लिया है और इस फैब्रिक को हमने डबल में रखा है। सबसे पहले हमें फ्रंट का पार्ट कट करना है। तो यहाँ से हम दो इंच मार्क करेंगे इलास्टिक के लिए। अभी यहाँ पर हम स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेंगे। उसके बाद हमें लेंथ लेनी है। तो रेडी लेंथ है थर्टी सिक्स इंच और उसमें हम दो इंच फोल्डिंग के लिए लेंगे तो थर्टी एट इंच पर हम निशान लगा लेंगे। अभी यहाँ पर हम स्ट्रेट लाइन ड्रा करेंगे। अभी यहाँ पर हमें कमर के लिए निशान लगाना है तो कमर के लिए हमें हिप का fourth part plus two inch margin लेना है। तो हिप है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो आ जाता है nine inch plus two inch margin लेंगे तो वो आ जाता है इलेवन इंच। तो यहाँ पर हम कमर लेंगे इलेवन इंच। अभी यहाँ से हम आसन लेंगे तो आसन के लिए भी हिप का fourth part plus two inch margin लेना है। तो यहाँ पर हिप है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है nine inch plus two inch margin लेंगे तो वो आ जाता है इलेवन इंच। तो यहाँ पर आसन आ गया इलेवन इंच। अभी ऊपर इस लाइन को एक्सटेंड करेंगे। अभी यहाँ पर हम दो इंच पे मार्क करेंगे और आसन की गोलाई का शेप दे देंगे। अभी यहाँ पर हम बॉटम लेंगे तो बॉटम के लिए सबसे पहले हमें इसका सेंटर निकालना होगा। तो इसका सेंटर आया है सिक्स पॉइंट फाइव इंच। अब यही निशान हम नीचे की तरफ भी लगा लेंगे सिक्स पॉइंट फाइव इंच पे। अभी यहाँ पर हम बॉटम लेंगे तो बॉटम यहाँ पर मैं ले रही हूँ सेवन इंच, थोड़ा बॉटम लूज़ ही रखूँगी मैं। तो यहाँ पर सेवन इंच हमें किस तरह से मार्क करना है, देखिए साढ़े तीन इंच हम इस तरफ मार्क कर लेंगे और साढ़े तीन इंच इस तरफ मार्क करेंगे। तो इस तरह से ये हमारा सेवन इंच का बॉटम हो गया है। अभी हम इसको यहाँ पर जोड़ेंगे और इसको इसके सामने निशान लगा के जोड़ देंगे। तो इस तरह से मार्किंग हो गई है फ्रंट पार्ट की। अभी हम इसकी कटिंग करेंगे। तो हमने कटिंग कर ली है। ये फ्रंट पार्ट के दो पीस है। अभी बैक पार्ट के लिए हमने फैब्रिक को डबल में रखा है। अभी फ्रंट पार्ट को हम इसके ऊपर रख लेंगे। यहाँ पर ऊपर की तरफ हमें दो इंच तक का मार्जिन छोड़ना है, उसके बाद ही इसको रखना है। और साइड में भी दो इंच मार्जिन होगा, इस बात का ध्यान देना है। अभी ये वाली साइड में हमें कोई चेंज नहीं करना है, तो ये वाली साइड हम ऐसे ही मार्क करेंगे।
अभी यहाँ से हम दो इंच पे मार्क करेंगे आसन के लिए तो बैक का आसन हम दो इंच बढ़ाएँगे। ऊपर की तरफ भी इस तरह से दो दो इंच पे मार्क करते जाना है। अब यहाँ पर हम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे और आसन की गोलाई का शेप दे देंगे। ये बैक का आसन है। अभी ये फैब्रिक हमारा यहीं तक रहेगा, यहाँ से हमें इसको नहीं बढ़ाना है, सिर्फ यहाँ से इसको बढ़ाना है आसन वाली साइड से। तो यहाँ पर हम इसको तिरछा जोड़ेंगे। अभी यहाँ पर हमें डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है बॉटम में और अभी इसको यहाँ पर जोड़ देंगे। तो इस तरह से हमें बैक पार्ट में थोड़ा सा चेंज करना है आसन वाली साइड से। तो यहाँ पर दो इंच आसन की साइड से बढ़ाना है ऊपर की तरफ, इससे Pant में खिंचाव नहीं आता है और Pant पहनने में कंफर्टेबल रहती है। तो इसीलिए हमें ये चेंज करना है बैक पार्ट में। अभी हम इसकी कटिंग करेंगे। तो इस तरह से हमने बैक पार्ट की कटिंग कर ली है। ये दो पीस है बैक पार्ट के और ये फ्रंट के दो पीस है। अभी हम स्टिचिंग करेंगे तो दोनों पार्ट्स की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद हमें आसन में सिलाई लगानी है दोनों साइड में। तो हमने आसन में सिलाई लगा दी है। अभी हम इसको ओपन करके रखेंगे और इसके ऊपर हमें दूसरा वाला पार्ट रख देना है उल्टा। दोनों पार्ट्स की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ ही रखनी है। और उसके बाद हमें सबसे पहले सेंटर में सिलाई लगानी है। तो हमने आसन में सिलाई लगा दी है। उसके बाद हमें बॉटम को फोल्ड करना है। तो बॉटम में जो हमने दो इंच का छोड़ा था मार्जिन, उसी को हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है दोनों साइड में। तो हमने बॉटम को फोल्ड कर लिया है। अभी हमें साइड को फोल्ड करना है। तो यहाँ पर फ्रंट पार्ट छोटा है और बैक का पार्ट बड़ा है, तो हमें इस तरह से दोनों की किनारियों को मिला देना है।
और अभी यहाँ से साइड से हम स्लिट रखेंगे तो दो इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से इसको स्टिच करेंगे। ये दो इंच हम ओपन रखेंगे। सेम इसी तरह से दूसरे साइड में भी हमें दोनों पार्ट्स को मिलाना है इस तरह से। और यहाँ पर दो इंच छोड़ेंगे नीचे से, उसके बाद इसको स्टिच करेंगे। तो हमने साइड्स में स्टिच कर लिया है। अभी यहाँ पे जो हमने स्लिट रखा है तो बाद में यहाँ पर हम इस तरह से इसको फोल्ड करके हैंड स्टिच करेंगे तो फिनिशिंग अच्छी आएगी। इसी तरह से दूसरे साइड को भी हमें हैंड स्टिच करके फोल्ड करना है। अभी हम इसका बेल्ट रेडी करेंगे। तो बेल्ट के लिए जो हमने दो इंच छोड़ा था, इसी को हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है पूरे राउंड में। यहाँ पर थोड़ा सा ओपन रखेंगे इलास्टिक डालने के लिए। तो बैक पार्ट में हमें हल्के हाथों से फोल्ड करना है। तो इस तरह से हमने इसको फोल्ड कर लिया है। यहाँ पर ये ओपन रखा है हमने। अभी ये हमने इलास्टिक लिया है और इलास्टिक की जो लेंथ है वो हमने ट्वेंटी सेवन इंच की ली है। जितना आपका कमर है उससे तीन इंच माइनस करके लेना है। अभी हम एक पिन लेंगे और यहाँ पर लगाएंगे और इलास्टिक को इसके अंदर पास करेंगे। एक साइड से डालना है और दूसरी साइड से इलास्टिक को बाहर निकालना है। अभी यहाँ पर इसको ओवरलैप करके स्टिच करेंगे। तो हमने इसको स्टिच कर लिया है। अभी इसको अंदर करना है और जो ओपन है उसको स्टिच करना है। तो हमने इसको स्टिच कर लिया है। अभी इसको खींचते हुए हमें पूरे राउंड में स्टिच कर लेना है।